परबर अपस्वर्स पॉर्ण के हैं अब्रस बार्वर्स बने शब्स क्या होटेश के आप मात्रा से शब्स बने क्या होक होते आप परपार में यह नहीं शिक्काती आमेंगे कोई लेसेन भी नहीं बणाते हैं लेकिन पहले आपको क्या आना जरुरी होता है? तो मात्रा उससे बने शब्द लिखना पहले आना जरुरी है न? अगर मात्रा ही नहीं आरीगी, उनसे बने आप शब्द पड़ कि पाएंगे, तो आप एक आद पोएम कैसे रीड़ करेंगे? नहीं कर सकतेंगे. इसलिए आपको पहले क्या आना चाहिए, शब्द पढ़ना आना चाहिए, वो शब्द लिखना जरूरी है, इसलिए मैं आपको पहले क्या सिखा रही हूँ, मात्रा, मतलग A-A-E-E, उसके बाद हम जब वेंजनों को मात्राइं लगा कर जो शब्द कैसे लिखते हैं, यह हमने सिखा, यह आना आपको जरूरी भी, वैसे हमने देखा कि A-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E- यहां कैसे लिख सकते हैं, यह आज मैं आपको यहां पर पढ़ाने वाली हूँ, यह देखिए, अभी यहां पर क्या शक्त दिया है, चड़, यहां, यहां को आ की मात्रा दी ले, तो यह शक्त आपको सही लग रहा है, और यहां पर क्या दिया है, कहा गया है, की की मात्रा लग पहले वाले एकी मात्रा अलग होती है और दूसरे वाले एकी मात्रा हो यह वो अलग होती है तो चाड यहां ऐसा शब्दा आपको यहां पर दिया गया है और आपको यहां भी क्या करना है इकी मात्रा लगा लगें, तो आप इकी मात्रा कैसे लगांगे, पहले वाले एकी मात्रा, चो को पहले वाले एकी मात्रा, तो हमारा कौन सा शब्द बन गया, ची, इसके बाद द को भी पहले वाले एकी मात्रा, तो शब्द बन गया, दी, अब पढ़िए, पूरा शब्द शब्द कौन सा बिद गया, चीरिया ठीक है, बच्चों, समझ मैं अगर देखें, यहाँ पे शब्द यह नहीं दिया है, लेकिन नयल, यह कुई शब्द है नहीं, तो जहां पर भी शब्द नहीं है, वहां पर आपको शब्द लगाना है तो ना, य, ल, ये शब्द होता है? नहीं, तो शब्द कौन सा होता है? नारियल, अब नारियल सिर्थ मैं ऐसा लिखूंगी, तो ये सरी है ना, र, य, ल, गलते कहीं, तो मुझे ई की मात्रा लगाने है तो अब तहाँ पर लगाना है, य की मात्रा य के आगे लिखा होंगी, य र के लिखा होंगी तो मैं, आप देखें, यहाँ पर आगे लगाने है nah-ब, य, ल, शब्द आपको सरी लगाना है? नहीं तो आपको कहांपे लगाना है यह की मात्रा, आपको र के पहले लगाना है, नारियल, उनके आना हमारा शब्द दो फिर, तो ऐसे ही आपको क्या करना है, शब्द खूद लिखने हैं, पांच पांच शब्द, पहले वाले यह की मात्रा के पांच, दूसरे वाले यह की मात्रा क शब्द पाच इसे ही आपकी क्या होती जाएगी? प्रैक्टिस होती जाएगी और आपको आसानी से कोई भी शब्दा आपको अगर लिखने के लिए कहा जाए तो जट से लिख सकते हैं अब देखें मठाई आप यह मठाई शब्द आपको सही लग रहा है नहीं आपको क्या लगाना है इस शब्द में ए की मात्रा लगानी है आप देखिए पहले वाले ए की मात्रा लगानी के बाद कौन सा शब्द बन गया मिठाई सबको अच्छे लिए ना बहुत ही मिठी मिठी होती है मिठाई तो देखिए मिठाई और देखिए हर न और यहां पे हिर अर्फिक नाय मुझे, तो मुझे अ के पहले मुझे क्या लगानी में? E की मात्रा लगानी में, यह वीर न, बने ना हमारी शब्द, इन्हें का लगा जका है? E की मात्रा से बनने हुए शब्द, अब देखें यहां पे दूसरी वाली E, दूसरे वाले ए का निशान कैसे देखिये, यह वाली पहली वाली और यह है अमारी दूसरे वाली की, अब देखे यहां पे ए की मात्रा से बने हुए शब्द, मतलब यहां पे क्या है, एक गुल, राउंट निका लगा है, इसले ली, और यहां पे जा, ऐसा शब्द, जो को आ की मतला, अब देखें, यहां पे लग को दूसरे वाले ए की मतला देते हैं, तो इससे कौन सा शब्द बन गया, जा, ली, ऐसे यहां पे कौन सा बन गया, जा, ली, ता, ली, मा, ली, तो इसके आगे हमें क्या दखाए इसका, एक सा दिखना है यह दिखें, जा, ली, जा, ल ताली, माली, ताली तोड़ा उपर लीचे हो गया, तो इसे लिए क्या हो गई इसके चार शब्द बने, तो आप भी ऐसे कुछ शब्द बना सकते ना मुझो, तो इसे क्या रखा जलता है, दूसरे वाले इक्टी मात्रा, ठीक है, मैंने मात्रा लगाते समय याँ आप बाहर न तो इसे दूसरे वाले इक्टी मात्रा कहा जाता है, और दो शब्द उधान के मैं अपर लगाता है, नद, नद कोई शब्द होता है, नद, नहीं, तो मुझे दूसरे वाले इक्टी मात्रा निकालनी है न, तो कैसे की तारूंडी में, यहाँ पर ऐसे निकालनी है, बन गया अब उजे नानी शब्द लिखना है, नान वो गया है तो उजे क्या निकाना है यापे, क्या लगाना है? दूसरे वाले एकी मात्रा तो बन गया है नहीं है शब्द, नानी खीक है बच्चों, आपको समझ में आओका ना? ए और एकी मात्रा से बने हुए शब्द, पहले वाले एकी मात्रा से बने हुए शब्द, और दूसरे वाले एकी मात्रा से बने हुए शब्द, तो आपको क्या करना है, अपने अपने नोड़ूप में पांच जो शब्द है, वो पहले वाले एकी मात्रा से बने हुए दिखने धन्यवाद बच्चो